आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन क्या है? Nearsightedness, Nearsightedness एक डिफेक्ट है, ठीक है। इसका रिलेशन दे रखा है इसके साथ, image in front of retina. तो Nearsightedness की जब प्रॉब्लम होती है तो हमें इमेज जो है रेटिना के आगे बन जाती है। तो Farsightedness जो है ये जिससे भी रिलेटेड होगा, इसमें इमेज कहाँ बनती होगी ये बताना है, ठीक है। तो तुक्का मारो, जब पास की चीज़ देखनी थी इमेज आगे बन रही है, दूर की चीज़ देखने में इमेज पीछे बन रही होगी, मतलब बिहाइंड द रेटिना बन रही होगी, ठीक है। ये तुक्का है, पर अब इसको समझते हैं कि एक्चुअली ऐसा होता भी है कि नहीं होता, ठीक है। Nearsightedness मतलब पास की चीज़ दिखाई दे रही है। तो चलो जल्दी से इसको समझते हैं, एक छोटा सा डायग्राम बना लेते हैं आई का। इधर एक और डायग्राम लगेगा समझाने के लिए, ये एक और डायग्राम है, ठीक है। मुझे पता है मेरी ड्राइंग्स अच्छी नहीं है, कोई बात नहीं, ठीक है, थोड़ा सा बियर कर लो मेरे साथ। हम्म, ठीक है। यहाँ मैंने एक आई लेंस बना ली। अब Nearsightedness का मतलब क्या है? मेरे को पास की चीज़ दिखाई दे रही है, दूर की चीज़ नहीं दे रही। पास की चीज़ दिखाई दे रही है, इसका मतलब मेरी आईज जो है बहुत ज़्यादा बेंडिंग कर रही है। देखो मैं समझाता हूँ कैसे हो रहा है, ठीक है। यहाँ बन गई एग्जैक्ट। अब ये लाइट रेज ऐसे ऐसे जाना चाहती थी, तो मान लो मैंने इसको इतना एंगल मोड़ दिया, पर अगर मैं दूर की चीज़ देख रहा हूँ तो भी मेरी लाइट, मेरी जो, ये ध्यान रखना कि मैं दूर की चीज़ देख रहा हूँ पर दिखाई नहीं दे रही, इसका मतलब मेरी जो ये लेंस है ये अभी भी इतनी कन्वर्जिंग पावर दे रही है और हमें इतनी नीड नहीं होती। अगर मैं दूर की चीज़ देख रहा हूँ तो मुझे इसको भी इतना ही एंगल मोड़ना है, ठीक है, इमेजिन करना। तो ये एक्चुअली अगर मुझे करेक्ट इमेज बनानी थी तो मुझे इसको यहाँ पहुँचाना था, ठीक है। अब सोच के देखो, फील हो रहा है यार, ये एंगल थोड़ा बड़ा फील हो रहा होगा, क्योंकि यार ये पैरेलल लाइन तो ऐसे सीधे जा रही होगी ना, ये जो पैरेलल रेज आ रही है ये सीधे जा रही है ऐसे, तो समझ में आ रहा है ये एंगल बड़ा है। तो रियलिटी में मेरी आईज तो ज़्यादा मोड़ने की आदत रखेंगी, तो वो आईज क्या करेंगी मेरी, इसको ज़्यादा जल्दी मोड़ देंगी और यहीं पर मिला देंगी। तो क्या हुआ, इमेज जो है रेटिना के फ्रंट में बन गया, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा ये केस, ठीक है। अब देखते हैं कि Farsightedness के केस में क्या है। Farsightedness के केस में मेरे पास यहाँ पे से एक स्ट्रेट लाइन्स आ रही हैं, ठीक है, पैरेलल बीम ऑफ लाइट आ रही है। ये बीम ऑफ लाइट यहाँ पे कन्वर्ज हो रही है और मुझे दिखाई दे रहा है, फार साइटेड हूँ मैं, ठीक है। अब यही लाइट रेज अगर पास से आए तो क्या दिक्कत हो सकती है। देखो ये लाइट रेज ऐसे सीधा जाना चाहती थी, लेकिन मैंने इनको थोड़ा सा मोड़ दिया, ध्यान से देखना, थोड़ा सा मोड़ा, पर सिंस मुझे पास की चीज़ दिखेंगी नहीं क्लियरली, क्योंकि Farsightedness है ही ये प्रॉब्लम कि दूर की चीज़ दिख रही है पास की नहीं दिख रही। इसका मतलब मेरी ये जो लेंस है इसको अब ज़्यादा पावर की नीड होगी। फील कर चुके हो, दू, दू, जो दूर की चीज़ थी उसके लिए कम पावर की नीड थी, पास की चीज़ लिए ज़्यादा। अब इधर क्या है, मेरे पास दूर की चीज़ के लिए कम पावर तो है पर पास की चीज़ के लिए ज़्यादा पावर नहीं है। तो ये क्या करेगा, इसको कम ही बेंड करेगा। एक्चुअली में ये ऐसे था, मुझे इसे पूरा बेंड करना पड़ रहा था, मतलब काफ़ी अच्छा खासा बेंड करके देना पड़ेगा।
तब ये यहाँ मीट करेगा, ठीक है। पर ये इतना मीट तो करेगा नहीं, देखो इसको कम एंगल मोड़ने की आदत है तो ये ना हल्का सा ही मोड़ेगा, ज़्यादा नहीं मोड़ेगा। तो अब क्या होगा, ये जो लाइट रेज है एक्चुअली में ऐसे कहीं पीछे चली जाएंगी। तो कहाँ मिल रही हैं ये लाइट रेज? ये लाइट रेज मिल रही है बिहाइंड दी रेटिना, समझ रहे हो? ऐसा आना चाहिए था जो अंदर बनाया है, ये आना चाहिए था, पर ऐसा होगा नहीं क्योंकि हमारी जो आईज है कम बेंड करने की पावर रख रही है। तो इमेज बन गई बिहाइंड दी रेटिना। तो इसका आंसर हो गया इमेज, इस, इधर लिखा था image in front of retina, यहाँ लिखूंगा मैं इमेज बिहाइंड दी रेटिना। तो आई होप ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।